Hello everyone, this is Professor MH और today we will discuss format of profit and loss account. So when you prepare company's final account, financial statement जब आप बनाते हो तो हम लोग ने लास्ट टाइम जो डिस्कस किया था बैलेंस शीट डिस्कस किया था। बैलेंस शीट को लॉजिकली कैसे याद रखना है, रट्टा नहीं मारना है, लॉजिकली याद रखना है, उस फॉर्मेट को डिस्कस किया था। फिर वो फॉर्मेट के अंदर जो एलिमेंट्स थे लायबिलिटी साइड और एसेट साइड को, जो जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स थे उनके अंदर क्या-क्या डिस्क्लोज करना चाहिए, वी ट्राइड. हम लोग ने वो ट्राई किया था कि भाई क्या-क्या उसमें डिस्क्लोज करना, लॉजिकली समझने की कोशिश की थी। अब जो हम लोग करने वाले हैं इस वीडियो में, हम लोग देखने वाले हैं कि Profit and Loss Account कैसे बनाया जाता है। आई बात समझ में? तो Profit and Loss Account कैसे बनाया जाता है वो तो आपको पता ही होगा, लेकिन इसको याद कैसे रखना है, how to remember that format, वो लॉजिकली हम लोग यहाँ देखेंगे, इंटरेस्टिंगली देखेंगे कि, कि कैसे याद रखना है। तो आपको सिर्फ ये वीडियो बड़े ध्यान से देखना है, 15 से 20 मिनट का होगा, उसके अंदर आपका फॉर्मेट पूरा एकदम आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। आई बात समझ में? और इसको और डीप में पढ़ना है तो आप एमसीए की वेबसाइट पे जाके ई बुक है उसके ऊपर जाके इसको और डीप में देख सकते हैं। तो जो इसका सोर्स है that is the M C A dot G O V पे जाके आप इसको देख सकते हो। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं इसका फॉर्मेट। तो इसका फॉर्मेट आपको कैसे याद रखना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको याद रखना है कि हमें जो इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करनी पड़ती है, बैलेंस शीट हो या पीएनएल हो, उसके अंदर हम लोग को डिस्क्लोज करना पड़ता है करंट रिपोर्टिंग पीरियड और प्रीवियस रिपोर्टिंग पीरियड। ये चीज़ याद रखना है। तो मतलब ये साल का भी इंफॉर्मेशन चाहिए और लास्ट ईयर का भी इंफॉर्मेशन हम लोग को चाहिए रहता है। तो अब ये statement of Profit and Loss कैसे हम लोग को याद रखना है वो मैं आपको बताता हूँ। एकदम सिंपल सा लॉजिक देखो, इसका लॉजिक क्या है, Profit and Loss. What do you mean by Profit and Loss? मतलब को-, कोई ट्रांजैक्शन आप करते हो तो उसमें प्रॉफिट होता है। तो प्रॉफिट इज ए फीचर, आप ऐसा कह सकते हो profit is a feature between sales and cost. Profit जो है वो सेल्स एंड कॉस्ट के बीच का फीचर है। प्रॉफिट जो है वो सेल्स और कॉस्ट के बीच का एक लिंक है। सेल्स में से आप माइनस करो कॉस्ट तो आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो कहना इसे वो सेल्स कॉस्ट अगर नहीं भी समझ में आता है तो हमारी जो इनकम होगी, इनकम में से हम जो अपने एक्सपेंस माइनस करेंगे तो हमें प्रॉफिट होगा या तो लॉस होगा। अगर इनकम ज्यादा होगी तो प्रॉफिट हो जाएगा, इनकम कम होगी तो लॉस हो जाएगा। तो आपको इसी तरीके से याद रखना है। जो ये पीएनएल है, statement of Profit and Loss is divided into two parts, इनकम एक्सपेंस, इनकम में से एक्सपेंस माइनस करो प्रॉफिट आ जाएगा। तो प्रॉफिट एंड लॉस का फॉर्मेट याद रखने के लिए आपको कैसे याद रखना है, profit and loss divided into two parts, income expense, income expense, income expense. Income में से एक्सपेंस माइनस करो प्रॉफिट आ जाएगा। तो प्रॉफिट का कोई इंडिपेंडेंट, प्रॉफिट एंड लॉस का कोई इंडिपेंडेंट, अ, क्या बोलते हैं उसको, इंडिपेंडेंट उसका कोई भी वजूद नहीं है। वो आता है टोटल इनकम में से एक्सपेंस माइनस करेंगे तब आएगा, राइट। तो there is no base for profit and loss जब तक आपके पास इनकम नहीं होगी, कॉस्ट नहीं होगा, खर्चा नहीं होगा। तो आपको ऐसे याद रखना है, प्रॉफिट एंड लॉस दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक होता है इनकम, दूसरा होता है एक्सपेंस। तो इसीलिए यहाँ पे देखो पहला जो पार्ट लिखा है first one, that is revenue from operation और टोटल इनकम। तो इसका मतलब क्या है आपका, इसका ये मतलब है, ये भी सेकेंड पार्ट हो जाएगा, ये आपका टोटल इनकम हो गया। तो टोटल इनकम आपका दो ही होगा। आपको कैसे याद रखना है, profit and loss account is nothing but income minus expense, income minus expense. Profit and loss nothing but income minus expense, दो पार्ट में डिवाइड है, profit and loss income minus expense, profit and loss income minus expense. अब ये इनकम जो है जिसको टोटल इनकम बोलते हैं, इसके अंदर दो ही बाइफिकेशन है। पहला रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, अगर आप फर्नीचर बेचते हो तो फर्नीचर को बेचने पे जो पैसा मिला that is revenue from operation. आप केमिकल बेचते हो, केमिकल को बेचने पे जो भी आपको इनकम हुआ that is revenue from operation. आप केले बेचते हो, फ्रूट्स बेचते हो, फ्रूट को बेचने पे जो भी आपका प्रॉफिट हुआ that is revenue from operation. आई बात समझ में? तो ये तो जो मेन बिजनेस आप करते हो वो मेन बिजनेस से जो भी आपको इनकम मिला that is revenue from operation. और अदर इनकम मतलब वो बिजनेस को छोड़ के और कोई इनकम आपको मिला, जैसे इंटरेस्ट इनकम मिला, डिविडेंड इनकम मिला, तो वो आप कहाँ पे लिखोगे, राइट। तो ये जो इसके अंदर हेडिंग के अंदर जो जो इंपॉर्टेंट आने वाला है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके अंदर व्हाट टू डिस्क्लोज के अंदर पीएनएल में आपको एक्सप्लेन करूंगा। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ ये देखने वाले हैं कि पीएनएल को कैसे याद रखना है। आई बात समझ में? तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ डिस्कस करेंगे इसकी मेन मेन हेडिंग और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या आता है। आई बात समझ में? तो एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दिया, profit and loss is nothing but income minus expense. Income में दो इनकम, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का मतलब होता है जिस बिजनेस में आप हो उससे जो भी सेल्स जनरेट हो रहा है that is income from revenue. और अदर इनकम मतलब वो बिजनेस को छोड़ के जो भी अदर इनकम हो रही है, तो आपका बिजनेस फर्नीचर बेचने का है, तो फर्नीचर बेच के जो भी प्रॉफिट पैसा मिला आपको, प्रॉफिट नहीं पैसा मिला, that is revenue from operation, sales. लेकिन वही पैसा आप बैंक में डिपॉजिट करते हो, वही पैसा आप शेयर्स में डिपॉजिट करते हो, तो आपको इंटरेस्ट और डिविडेंड मिलता है, तो वो हो गया अदर इनकम। तो उसके अंदर क्या-क्या आएगा अदर इनकम में वो हम लोग डिस्कस करेंगे what to disclose in notes to account में। ओके, तो ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट टोटल इनकम।
क्लियर है इतना पार्ट? अब हम लोग इनकम में से क्या माइनस करते थे? एक्सपेंस, तो लिखेंगे एक्सपेंस। तो एक्सपेंस में याद रखना है, एक्सपेंस सात टाइप का होता है। फॉर्मेट याद रखने के लिए मैं आपको बता दूं, एक्सपेंस कितने टाइप का हो रहा है? सात टाइप का हो रहा है, seven type. Okay, just a minute. सात एक्सपेंस आपको याद रखने पड़ेंगे। कितने एक्सपेंस याद रखने पड़ेंगे? Seven expense you have to remember. तो कौन कौन से हैं, पहले मैं इसको नोट डाउन कर देता हूं। ये आपके सात एक्सपेंस हो गए, ठीक है, एकदम सिंपल है। पहला आपको लिखना पड़ेगा cost of material consume. Material consumed मतलब जितना भी मटेरियल आपने यूज किया है तो उसके अंदर आ जाता है opening stock plus purchases of raw material, फिर डायरेक्ट एक्सपेंसेस, कैरेज वैरेज, वो सब आएगा, उसका टोटल आएगा। ये सब भी मैं डिस्क्लोज करूंगा आपको नोट्स टू अकाउंट में क्या क्या डिस्क्लोज करना है। सेकेंड हम लोग का क्या आएगा? Purchase of stock in trade. अभी बोले सर आपने कॉस्ट ऑफ मटेरियल में तो परचेज बोल दिया, तो ये क्या है? तो बच्चा अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो तो मैन्युफैक्चरिंग में जो रॉ मटेरियल खरीदते हो वो कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम में चला जाता है। लेकिन कोई ऐसी चीज़ है जो इसको आप मैन्युफैक्चर नहीं, सीधा खरीद के बेचते हो, तो that is purchase of stock in trade होगा। आई बात समझ में? इसके अलावा और भी आपके स्टॉक बनते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे changes in inventory of finish goods, फिर वर्क इन प्रोग्रेस और स्टॉक इन ट्रेड। तो इसके अंदर आपको ओपनिंग क्लोजिंग को एडजस्ट करना पड़ेगा, इसलिए ये थ्री ए बी सी करके मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। तो पहला मटेरियल कंज्यूम, जो भी आपने मटेरियल कंज्यूम किया, दूसरा परचेज लिखने का, तीसरा चेंजेस इन इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में finish goods, W I P, stock in trade. Raw material नहीं लेने का क्योंकि रॉ मटेरियल इधर इधर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन है, एम्प्लॉय से रिलेटेड जो भी खर्चा होगा इधर लिखना है। फाइनेंस से रिलेटेड, फाइनेंस में जैसे आता है बोरोइंग कॉस्ट हो गया, इंटरेस्ट हो गया, ठीक है, फॉरेन करेंसी से रिलेटेड जो भी आपके ट्रांजैक्शन हो गए, नेट गेन लॉस, वो सब इधर फाइनेंस कॉस्ट में आएंगे। फिर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट डेप्रिसिएशन और लास्ट वन अदर एक्सपेंस जो भी इसमें नहीं आएगा। तो बोलने का मतलब ये है कि जो प्रॉफिट एंड लॉस आप बना रहे थे उसके अंदर दो पार्ट है। कितना पार्ट है? दो पार्ट है। पहला पार्ट है टोटल इनकम, पहला पार्ट है टोटल इनकम, दूसरा पार्ट है टोटल एक्सपेंस। तो इनकम में से एक्सपेंस या प्रॉफिट आएगा। तो इनकम के अंदर दो है, revenue from operation, other income, तो टोटल इनकम हो गया। एक्सपेंस में सात इन सात एक्सपेंस को याद रखना है। Cost of material, purchase, change in inventory, employee, finance, depreciation, other. Cost, material consume, purchase, change in inventory, employee, finance, depreciation, cost, other other expense. इसको आप जब टोटल करेंगे, इसको आप जब टोटल करेंगे तो आपको टोटल एक्सपेंस मिलेगा। तो यहां पे हम लोग लिखेंगे टोटल एक्सपेंस।
ठीक है, टोटल एक्सपेंस लिख दिया। तो आपको पता है कि इनकम आ गया, टोटल एक्सपेंस आ गया, और जैसे ही इनकम आ गया और टोटल एक्सपेंस आ गया, माइनस करेंगे तो प्रॉफिट आएगा, तो प्रॉफिट यहाँ पे हम लोग लिखेंगे। लेकिन ये कौन सा प्रॉफिट है? ये प्रॉफिट के आगे देखो बहुत सारी चीजें लिखी है, एक्सेप्शनल और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और टैक्स आइटम। तो आपको ये याद रखना है कि जो Profit and Loss Account बनता है उसमें दो एलिमेंट है, दो पार्ट है, total income, total expense, total income, total expense, total income, total expense. Total income में अंदर दो, revenue other income, revenue other income. Expense के अंदर कितना? सात। एकदम सिंपल है, material consume, purchase, change in inventory, employ finance, depreciation other, employ finance, depreciation other. पहला तो मटेरियल मतलब उसकी डीलिंग से रिलेटेड है, material consume, purchase, change in inventory, फिर एम्प्लॉय फाइनेंस, डेप्रिसिएशन अदर। ये टोटल एक्सपेंस को आप जब माइनस करोगे तो प्रॉफिट आएगा, लेकिन ये प्रॉफिट के आगे बहुत कुछ लिखा हुआ है, ये हम लोग को याद नहीं होता है। तो मैं आपको बता दूं, जो भी प्रॉफिट आएगा दैट इज उसके अंदर चार एलिमेंट आपको एडजस्ट करने हैं। कितना एलिमेंट? चार, याद रखना चार। तो प्रॉफिट जो भी आएगा इनकम माइनस एक्सपेंस, उसके अंदर चार चीज एडजस्ट करनी है। पहली एक्सेप्शनल आइटम, दूसरा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम, तीसरा टैक्स, चौथा op-, uh, profit and loss from discontinuous business या ऑपरेशंस। जो बिजनेस आपने या ऑपरेशन, अ, डिसकंटिन्यू किया है उसके ऊपर जो भी प्रॉफिट लॉस हुआ, उसके ऊपर जो भी टैक्स का इफेक्ट हुआ, वो सब आपको शो करना है। तो हो गया फॉर्मेट रेडी। तो फॉर्मेट रेडी कैसे होएगा? Profit and Loss क्या होता है? इनकम माइनस एक्सपेंस होता है। Total income minus total expense, total income minus total expense, दो एलिमेंट है। फिर जो प्रॉफिट आएगा, इनकम माइनस एक्सपेंस करके जो प्रॉफिट आएगा, वो प्रॉफिट के अंदर चार एलिमेंट याद रखने, चार एलिमेंट याद रखने, चार एलिमेंट याद रखने, exceptional, extraordinary, tax and discontinue business का profit loss. Exceptional, extraordinary, tax और profit and loss from discontinue business, बस ये ऐसा याद रखो। तो पूरा पीएनएल कैसे बनेगा? Total income minus total expense, profit आएगा। Total income minus total expense, profit आएगा। वो प्रॉफिट में कितने एलिमेंट एडजस्ट करने का? चार। कितने करने का? चार। एक्सेप्शनल, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, टैक्स और ऑपरेशन फ्रॉम डिसकंटिन्यूड बिजनेस, जो भी बिजनेस डिसकंटिन्यू है उसका प्रॉफिट लॉस। तो यही देखो आगे यहाँ पे दिया है, अगर आपको ध्यान में आएगा तो। तो पहले बोला है बिफोर, देखो जैसा बोला है वैसे जाने का। बिफोर बोला है एक्सेप्शनल, तो पहला एक्सेप्शनल माइनस करो, तो माइनस करेंगे तो आएगा profit before extraordinary item. और जैसे profit before extraordinary item आ गया तो फिर हम लोग को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम माइनस करना पड़ेगा। देखो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम माइनस किया तो आएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और जैसे ही प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया, टैक्स माइनस करो, जिसके अंदर करंट टैक्स, डेफर्ड टैक्स जो भी आएगा वो लिख देना है, तो आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आएगा तो उसमें लिखा रहेगा profit for from continuous operation और उसके बाद एडजस्ट करना पड़ेगा हम लोग को जो डिसकंटिन्यू बिजनेस का ऑपरेशन है और उसका टैक्स एक्सपेंस है, डिसकंटिन्यू बिजनेस का प्रॉफिट लॉस और उसका टैक्स एक्सपेंस वो माइनस करेंगे तो हम लोग को फिर profit and loss for discontinue business आएगा। और उसके एंड में पूरा एडजस्ट करने के बाद पूरे पीरियड का प्रॉफिट लॉस मिल के बाहर आ जाएगा। और एंड में हम लोग को एक चीज़ बतानी पड़ती है, ईपीएस, वो बता देंगे, दैट्स इट। तो दिस इज़ योर पीएनएल का फॉर्मेट। तो अगर आपको ये वीडियो देख के ऐसा लगा सर अभी भी कंफ्यूजन हो गया, आपने इतना सब बता दिया कुछ समझ में नहीं आया, तो आपको कुछ इस तरीके से याद रखना है, बड़े ध्यान से देखो, सुनो, सॉरी सुनो। पहला पीएनएल बनाना, तो PNL is nothing but income minus expense. तो टोटल इनकम पहला पार्ट, टोटल इनकम में से माइनस करो एक्सपेंस, एक्सपेंस माइनस करेंगे तो प्रॉफिट आएगा। तो total income minus expense, total income minus expense, income में दो आइटम, एक्सपेंस में सात आइटम, इनकम में दो आइटम, एक्सपेंस में सात सात आइटम, कितना हो गया? प्रॉफिट आ गया। इनकम माइनस एक्सपेंस हुआ, प्रॉफिट आया। प्रॉफिट के बाद कितना एलिमेंट एडजस्ट करने? चार। कितने एलिमेंट एडजस्ट करने? चार। पहला एक्सेप्शनल आइटम, दूसरा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम, तीसरा टैक्स, चौथा डिसकंटिन्यू बिजनेस का प्रॉफिट लॉस और टैक्स, और एंड में जो भी आएगा ईपीएस निकाल के रख देना है। अब समझ में आया? तो इस वीडियो को आप एक दो बार रेफर करो, कुछ डाउट आएगा तो प्लीज़ कमेंट, क्योंकि एक दो बार सुन लेंगे तो पूरा दिमाग में फिट हो जाएगा आपका। और इसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट आइटम है, क्या-क्या डिस्क्लोज करना है, रेवेन्यू में क्या-क्या है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, what to disclose in notes to account. आई बात समझ में? यस और नो? तो बाय द टाइम आप इसको रेफर करो, कुछ डाउट आएगा तो please comment, and please like and subscribe for more videos. Thank you.